मेरे प्यारे देश्वास्यों, अब मैं आपसे भारत की एक ऐसी उपलब्दी साजा कर रहा हूं, जिससे मरीजों का जीवन आसान बनेगा, उनकी परेशानी कुछ कम होगी। आप मैं से कई लोग होंगे जिने इलाज के लिए आईरवेट, सिध्धा या युनानी की चिकत्सा पद्धती से मदद मिलती हैं, लेकिन इनके मरीजों को तब समस्या होती हैं जब इसी पद्धती के किसी दूसरे डॉक्टर के पर जाते हैं, इन चिकत्सा पद्धतियों में बिमारी के नाम, इलाज और दवाईयों के लिए एक जैसी भासा का इस्तमान नहीं होता है, हर चिकत्सक अपने तरीके से बिमारी का नाम और इलाज के तौर तरीके लिखता है, इससे दूसरे चिकत्सक के लिए समझपाना कई बहुत मुश्किल हो जाता है, दसकों से चली आ रही इस समस्या का भी अब समाधान खोज लिया गया है मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि आईश मंत्रा ले ने आयुरुवेद, सिद्ध और युनानी चिकित्सा से जुड़े डेटा और शब्दावली का वर्गी करण किया है इसमें विश्ट्व स्वास्त संग अगठन ने भी मदद की हैं दोनों के प्रयासों से आयुरुवेद, युनानी और सिद्ध चिकित्सा में बिमारी और इलाज के जुड़ी सब्दावली की कोडिंग कर दी गई है इस कोडिंग की मदद से अब सभी डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन या अपनी पर्ची पर एक जैसी भाषा लिखेंगे इसका एक फाइदा ये होगा कि अगर आप वो पर्ची लेकर दूसरे डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर को इसकी पूरी जानकारी उस पर्ची से ही मिल जाएगे आपकी बिमारी, इलाज, कौन-कौन सी दवाएं चली हैं, कब से इलाज च का एक और फाइदा उन लोगों को होगा जो रिसर्च के काम से जुड़े हैं, दूसरे देशों के वैज्ञानिकों को भी बिमारी, दवाएं और उसके प्रभाव की पूरी जानकारी मिल जाएगी, रिसर्च बढ़ने और कई वैज्ञानिकों के साथ-साथ जुनने से ये च जुकाओं बढ़ेगा, मुझे विश्वास है, इन आयुष पद्धतियों से जुड़े हमारी चिकित्सक इस कोडिंग को जंद से जल्द अपनाएंगे, मेरे साथियों जब आयुष चिकित्सक पद्धति की बात कर रहा हूं, तो मेरी आँखों के सामने यानूं जामों लो लिशय सज्ञ्या हैं, इनोंने आदी जंजाती की पारमपारिक चिकित्सा प्रणाली को पुनर्जिविट करने के लिए काफी काम किया है, इस योगदान के लिए उन्हें इस बार पद्धत्सम्मान भी दिया रहा ही, इसी तरह इस बार थ्थटिस गड़ के हैंचन मा जी उ लोगों का इलाज करते हैं 36 गड़ के नारायनपूर में गरीब मरीजों की सेवा करते हुए उन्हें पांच दसक से जादा का समय हो रहा है हमारे देश में आउर्वेद और हर्बन मेडिसिन का जो खजाना छिपा है उसके समरक्षक में सुरूसी यानून और हैमचन जी जैसे कि बहुत बड़ी भूमी कहा है